जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस प्लेटफॉर्म पर। आज मैं लेकर आया हूँ Army gd exam के अंदर आने वाले मैथ के मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चन, और इस टाइप के क्वेश्चन बार बार Army Exam के अंदर पूछे जाते हैं। तो अगर आप भी इंडियन आर्मी के एग्जाम की तैयारी करते हो तो ये पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप नए हो हमारे यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना पहला क्वेश्चन है कि एक से सौ के बीच में कितनी अभाज्य संख्याओं का इकाई अंक सात है। ठीक है, तो देखो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि ऐसे कितने नंबर है जिनका इकाई अंक सात होता है। तो अगर हम लिखते हैं यहाँ पर तो सात, सत्रह, सत्ताईस, सैंतीस, सैंतालीस, सत्तावन, सड़सठ, सतहत्तर, सत्तासी और सत्तानवे, ये वो नंबर है जिनका इकाई अंक सात होता है। ठीक है, अब इसमें से कितनी अभाज्य है तो देखो सात, सत्रह, सत्ताईस नहीं है, सैंतीस, सैंतालीस, ठीक है, सत्तावन नहीं है, सड़सठ, सतहत्तर भी नहीं है और सत्तासी भी नहीं है। ठीक है, क्योंकि सत्ताईस के अंदर तीन और नौ का भाग जाता है। अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं? ऐसी संख्या जिसमें सिर्फ खुद का ही भाग जाता हो। ठीक है, अब देखो यहाँ पर सत्तावन के अंदर भी तीन का जाता है और उन्नीस का भाग जाता है। ठीक है, इसी तरह सतहत्तर के अंदर सात का जाता है और ग्यारह का जाता है, और सत्तासी के अंदर तीन का जाता है और उनतीस का भाग जाता है। ठीक है, तो ये जो नंबर है वो एक अभाज्य संख्या नहीं है। अब बचे कितने अपने पास? दो, चार और छः। तो छः ऐसे टोटल नंबर है जिनका इकाई का अंक सात होगा। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि प्रथम पांच अभाज्य संख्याओं का जोड़ कितना होगा। ठीक है, पहली पांच अभाज्य संख्याओं का योग में पता करना है। तो अभाज्य संख्या तो सबसे छोटी होती है दो, ध्यान रखना एक ना तो भाज्य ना ही अभाज्य है। तो दो के बाद तीन, पाँच, सात और ग्यारह, ये पहली पांच अभाज्य संख्या है। तो ये पूछ रहा है इनका जोड़ कितना होगा, तो इनको टोटल कर लो। देखो तीन और दो पाँच और पाँच दस और सात सत्रह और सत्रह और ग्यारह होता है अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि तीन प्लस सात प्लस ग्यारह प्लस पंद्रह प्लस उन्नीस का चालीसवां पद क्या होगा। देखो श्रेणी क्रम से सवाल है ये, इसका हमें एनवा पद यानी चालीसवां पद हमें पता करना है। और कैसे पता करते हैं, एन बराबर होता है ए प्लस कोष्टक N minus one into D. ठीक है, तो ए होता है यहाँ पर पहला पद जो कितना देर का है तीन, प्लस एन होता है पदों की संख्या जो कितनी है चालीस, तो चालीस माइनस एक, और डिफरेंस कितना देर का अपने पास, डिफरेंस निकालने के लिए इसको इसमें से माइनस कर दो, सात में से चार गया तो तीन गया तो चार, इसका डिफरेंस अंतराल हो गया। ठीक है, अब देखो अपने पास चालीस में से एक गया तो उनचालीस इंटू चार प्लस तीन, उनचालीस को अगर हम चार से गुणा करेंगे तो आएगा अपने पास एक सौ छप्पन प्लस तीन, एक सौ उनसठ। तो इसका जो चालीसवां पद है वो कितना होगा, एक सौ उनसठ। देखो यहाँ पर ये ऑप्शन थोड़ा गलत दे रखा है, इसको हम सही कर लेते हैं, यहाँ एक सौ उनसठ कर लेते हैं और डी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन अपना कि तीन, सात, ग्यारह, पंद्रह और उन्नीस के चालीस पदों का योग क्या होगा। सवाल वही है, इस बार इसने चालीस पदों का योग पूछा है, ठीक है। अब योग कैसे निकालते हैं, योग होता है एस एन और वो होता है एन अपॉन टू बड़ा कोष्टक टू ए प्लस कोष्टक N minus one into D कोष्टक बंद, ठीक है। यहाँ पर ए एन डी का मान हमें पता है, ए होता है पहला पद, एन होता है पदों की संख्या, डी होता है डिफरेंस यानी अंतर, ठीक है। तो एन की वैल्यू दे रखी है चालीस बटा दो बड़ा कोष्टक दो इंटू ए का मान है तीन प्लस एन यानी चालीस माइनस एक और डिफरेंस कितना दे रखा है, सात में से तीन गया तो चार, ठीक है। अब इसको सरल कर लो, ये हो जाएगा अपने पास, देखो चालीस में से एक गया तो उनचालीस गुणा चार प्लस तीन दूना छः और चालीस में दो का भाग जाता है बीस बार, ठीक है। ये हो जाएगा अपने पास बीस इंटू उनचालीस को अगर हम चार से गुणा करते हैं तो ये आता है अपने पास एक सौ छप्पन और एक सौ छप्पन में अगर हम जोड़ेंगे छः ये हो जाएगा अपने पास एक सौ बासठ और एक सौ बासठ को बीस से गुणा कर दो तो देखो एक सौ बासठ का दुगुना होता है तीन सौ चौबीस, जीरो का जीरो, यानी इनके सभी पदों का योग क्या हो जाएगा तीन हज़ार दो सौ चालीस। ये ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि कोष्टक एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस ये सीरीज चल रही है कि दस के स्क्वायर किसके बराबर हो गया, इसका मान क्या होगा, ठीक है। देखो यहाँ पर ये पहली जो दस क्रमागत संख्या है उनके वर्गों का योग पूछ रहा है, तो अगर एक से दस तक वर्गों के नंबर हमें पता है तो इनको जोड़कर भी इसका मान निकाल सकते हैं और फॉर्मूले से भी इसका मान निकल सकता है, ठीक है। अगर एक इनके सबके वर्ग अगर हम जोड़ते हैं तो एक का स्क्वायर एक होता है, दो का स्क्वायर चार, तीन का नौ, चार का सोलह, पाँच का पच्चीस, छः का छत्तीस, सात का उनपचास, आठ का चौंसठ और नौ का इक्यासी और दस का सौ होता है, ठीक है। और इन सबको अगर हम जोड़ लेंगे तो अपने पास आएगा तीन सौ पचासी, ठीक है। तो एक से जो दस तक वर्ग संख्या है, ए, संख्या है उनके वर्गों का योग क्या होगा तीन सौ पचासी। बी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर होगा। नहीं तो अगर इसके लिए फॉर्मूला आता है कि एन कोष्टक एन प्लस वन कोष्टक two N plus one upon six, ठीक है। इससे भी इनका माना जाएगा। जैसे एन होता है पदों की संख्या, तो टोटल पद कितने देर के हैं दस, फिर कोष्टक दस प्लस एक, फिर कोष्टक दो इंटू दस प्लस एक बटा छः, ठीक है। ये हो जाएगा अपने पास दस इंटू दस और एक ग्यारह इंटू दस दूना बीस और एक इक्कीस बटा छः, ठीक है। देखो छः से कट रहा है ये, तीन से तीन त्रिका नौ, तीन दूना छः और तीन सत्ते इक्कीस, दो का भाग इसमें पाँच बार, ठीक है। अब बचा अपने पास ग्यारह पंजे पचपन और अगर हम पचपन को सात से गुणा करते हैं तो सत पंजे पैंतीस, हासिल का तीन, पैंतीस और तीन अड़तीस, तीन सौ पचासी आएगा।
अगला क्वेश्चन अपना कि 720 का कैनोनिकल रूप क्या होगा, ठीक है। अब देखो ये कैसे निकालते हैं, सबसे पहले अपने पास जो नंबर दे रखा है उसके टुकड़े कर दो और सबसे छोटे टुकड़े के रूप में करना है। जैसे दो का भाग इसमें जाता है 360, फिर दो का भाग जाता है 180, फिर दो का 90, फिर दो का 45, फिर तीन का 15, फिर तीन का पाँच और पाँच का एक, ठीक है। देखो दो कितनी बार आया है, चार बार, तो इसको लिखेंगे दो की पावर चार इंटू तीन दो बार आया है तो तीन की पावर दो और पाँच एक बार है तो पाँच लिखेंगे, ठीक है। तो सात सौ बीस का जो कैनोनिकल रूप है वो क्या होगा, दो की घात चार इंटू दो की घात तीन इंटू पाँच, ऑप्शन नंबर तीन की घात दो इंटू पाँच, ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना कि एक संख्या अपने पांचवें भाग से बीस अधिक है तो वह संख्या क्या है, ठीक है। देखो इस संख्या को हम क्या मान लेते हैं, एक्स, और उसका पांचवा भाग यानी एक्स का पांचवा भाग क्या होता है, एक्स बटा पाँच से बीस अधिक है। अधिक का मतलब हमेशा इनका अंतर होता है, और अंतर कितना है दोनों का, बीस। अब इसको सरल कर लो, यहाँ से एक्स का मान आ जाएगा, ठीक है। सबके इसके नीचे कुछ नहीं तो एक एक मान के सबका एक साथ एलसीएम ले लो, तो एक और पाँच का एलसीएम क्या होता है, पाँच। एक का भाग पाँच में पाँच बार जाता है, और अगर हम पाँच को एक्स से गुणा करते तो ये होता है पाँच एक्स माइनस, फिर पाँच का भाग पाँच में एक बार, एक को एक्स से गुणा करेंगे तो एक्स बराबर एक का भाग पाँच में पाँच बार और पाँच को बीस से गुणा करेंगे तो सौ, ठीक है। जब सबका एक साथ एलसीएम लेते हैं तो एलसीएम कट जाता है। पाँच एक्स में से अगर एक्स को माइनस करेंगे तो बचेगा अपने पास चार एक्स बराबर सौ, चार गुणा में भाग में चला जाएगा और चार का भाग सौ में जाता है पच्चीस बार, यानी एक्स का मान कितना आया पच्चीस, ठीक है। तो वो संख्या कितनी होगी, पच्चीस। बी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना है कि किसी संख्या के एक तिहाई का दो पंचमांश चौबीस है तो वह संख्या क्या होगी। किसी संख्या का मतलब उस संख्या को क्या मान लेते हैं, एक्स का या के, ठीक है, दोनों का एक ही मतलब होता है। एक तिहाई मतलब एक बटा तीन, फिर का दो बटा पाँच, दो पंचमांश का मतलब दो बटा पाँच बराबर में है चौबीस, ठीक है। देखो का का मतलब होता है गुणा और इसके नीचे कुछ नहीं तो एक मान के इनको वज्र गुणा कर दो। देखो एक्स के साथ क्या है अपने पास दो, तो ये हो जाएगा दो एक्स बराबर तीन इंटू पाँच इंटू चौबीस, ये दो गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग में, और दो का भाग चौबीस में जाता है बारह बार, और जो बचा उनको गुणा कर दो। देखो ये हो जाएगा अपने पास बारह पाँच साठ, और साठ को तीन से गुणा करेंगे तो एक सौ अस्सी, यानी वो संख्या क्या होगी एक सौ अस्सी, और ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन अपना कि एक पॉइंट जीरो जीरो एक भाजक तेरह भाजक जीरो पॉइंट एक एक बराबर क्या होगा, ठीक है। देखो इस टाइप का अगर कोई सवाल आ जाए जिसके अंदर डबल बार भाग आ रहा होता है तो सबसे पहले हम आगे वाले भाग को सरल करेंगे, ठीक है, पीछे वाले को नहीं सरल करना है। हमें सबसे पहले एक पॉइंट जीरो जीरो एक में भाग देना है तेरह का, ठीक है, इसको ऐसा कैसा ही रहने दो। देखो यहाँ पर पॉइंट के बाद तीन संख्या है तो यहाँ हम तीन जीरो लगा लेंगे, ये पॉइंट हट जाएगा। अब तेरह का भाग एक हज़ार एक में जाता है, ठीक है, तेरह एक कम तेरह और तीन जीरो का तीन जीरो, ठीक है, और यहाँ अगर तेरह का भाग देंगे तो तेरह सात इक्यानवे, सौ के अंदर सात बार गया, बचा अपने पास नौ, फिर तेरह सात इक्यानवे, ठीक है, क्या बचा अपने पास सतहत्तर बटा एक हज़ार। अब देखो नीचे तीन जीरो है तो तीन संख्या छोड़ के पॉइंट लगा दो, ठीक है। और ये हो जाएगा अपने पास, इसका मान आया अपने पास ज़ीरो पॉइंट या फिर पॉइंट जीरो सात सात। अब इसके अंदर हमें वापस भाग देना है पॉइंट एक एक का, ठीक है, जो पीछे दे रखा है। अब देखो यहाँ भी पॉइंट के बाद संख्या बराबर नहीं है तो यहाँ एक जीरो लगा के बराबर कर लो और पॉइंट से पॉइंट को काट दो। अब सतहत्तर के अंदर भाग देना है एक सौ दस का। देखो ये ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह सत्तर सतहत्तर और ग्यारह एकम ग्यारह जीरो का जीरो, सात बटा दस। अब सात में दस का भाग दे दो, एक जीरो एक संख्या छोड़ के पॉइंट लगा दो, तो आंसर क्या होगा अपना पॉइंट सात। ये ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि एक संख्या के वर्ग से सत्रह का स्क्वायर घटाने पर प्राप्त उत्तर बारह सौ बत्तीस है, तो वह संख्या क्या होगी। देखो एक संख्या को क्या मान लेते हैं हम, x के वर्ग से यानी x के स्क्वायर से अगर हम घटाएंगे सत्रह का स्क्वायर तो हमें बराबर में क्या मिलेगा बारह सौ बत्तीस। तो बताओ इस x का मान क्या होगा, ठीक है। देखो यहाँ पर सत्रह का स्क्वायर क्या होता है दो सौ नवासी, तो ये हो जाएगा अपने पास एक्स स्क्वायर माइनस दो सौ नवासी बराबर है बारह सौ बत्तीस। ये माइनस का इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा बारह सौ बत्तीस प्लस दो सौ नवासी। अब अगर इन दोनों को जोड़ते हैं तो एक्स स्क्वायर बराबर होता है अपने पास नौ और दो ग्यारह हासिल का एक, नौ और तीन बारह हासिल का एक, दो और दो चार और एक पाँच और एक का एक, पंद्रह सौ इक्कीस। एक्स स्क्वायर बराबर है पंद्रह सौ इक्कीस। स्क्वायर जब हटाएंगे यहाँ से तो इधर रूट लगता है और पंद्रह सौ इक्कीस जो रूट है वो उनचालीस का होता है, तो वो संख्या कितनी होगी उनचालीस। डी ऑप्शन अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि माइनस एक की पावर माइनस एक का मान क्या होगा, ठीक है। अब देखो अगर घात कभी भी माइनस में आए तब उसको प्लस में लाना जरूरी होता है, और प्लस में लाने के लिए जो नीचे नंबर दे रखा होता है उसको उल्टा कर देना है, ठीक है। ये हो जाएगा अपने पास माइनस एक का उल्टा क्या हो जाएगा एक बटा माइनस एक की पावर, अब ये प्लस में एक हो गया है, ठीक है। अब इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक की पावर भी एक है और माइनस एक की पावर भी एक है, ठीक है। तो ये हो जाएगा अपने पास एक की पावर एक बटा माइनस एक की पावर एक, ठीक है। तो प्लस में एक की पावर एक है तो इसका मान एक ही आएगा और माइनस में है तो इसका आंसर माइनस का एक आएगा, और एक के अंदर एक का भाग जाता है एक बार, लेकिन नीचे माइनस है तो ये माइनस का एक होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि दो सौ छप्पन की पावर ज़ीरो पॉइंट सोलह इंटू दो सौ छप्पन की पावर ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ का मान क्या होगा। देखो गुणा के अंदर अगर आधार समान हो तो हमेशा घातें जुड़ती है, तो यहाँ दो सौ छप्पन इनका आधार है और अगर हम ज़ीरो पॉइंट एक छः को अगर जोड़ेंगे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ में तो ये होता है ज़ीरो पॉइंट पच्चीस, ठीक है। तो दो सौ छप्पन की पावर क्या हो गई, जीरो पॉइंट पच्चीस। अब पॉइंट हटाएंगे तो ये आ जाएगा पच्चीस बटा सौ, और ये कटता है तो काट दो इसको, पच्चीस एकम पच्चीस और पच्चीस चौक सौ। अब अपने पास क्या बचा, दो सौ छप्पन की पावर एक बटा चार, ठीक है। अब देखो अगर हम दो सौ छप्पन के टुकड़े करते हैं तो ये होता है दो की पावर आठ। अगर हम टुकड़े करेंगे तो क्या आएगा, दो की पावर आठ, कोष्टक में एक बटा दो और एक बटा चार, ठीक है। और कोष्टक को हटाने के लिए इनको गुणा कर दो, चार का भाग आठ में दो बार और दो एक कम दो, क्या बचा अपने पास, दो की पावर दो और दो का स्क्वायर क्या होता है, चार। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि गुणनफल इक्कीस सौ तिरपन की पावर एक सौ सड़सठ का इकाई का अंक क्या होगा। देखो अपने पास दे रखा है इक्कीस सौ तिरपन की पावर एक सौ सड़सठ, हमें इसका इकाई का अंक पता करना है। अब देखो कैसे पता करते हैं, सबसे पहले हमें यहाँ जो नंबर दे रखा है उसका इकाई का अंक लेना है तीन, और ये जो नंबर दे रखा है पावर, इसमें हमेशा चार का भाग देना है, ठीक है। और शेष बचता है वो हमें लेना है, ठीक है। शेष क्या बचेगा, एक दो तीन और चार, ठीक है। अब देखो जीरो शेष नहीं बचना चाहिए, जैसे कि मान लो अगर इसमें प-, चार का भाग पूरा पूरा चला जाता है तो फिर शेष हमें चार बचाना है, बाकी एक दो तीन तो बचेगा। देखो यहाँ चार चौक सोलह और चार एकम चार, कितनी बार गया, इकतालीस बार, कितना शेष बच गया है, तीन। वो जो शेष बचता है वो इसकी पावर लगा दो, यानी तीन का क्यूब हो गया, और तीन का क्यूब क्या होता है, सत्ताईस। तो इस नंबर का इकाई का अंक क्या होगा, जैसे सत्ताईस का सात है तो इकाई का अंक भी इसका भी सात ही होगा। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना चार प्लस दो का चार इंटू दो माइनस चार भाजक दो माइनस चार इंटू चार का मान क्या होगा। देखो बोडमास के अकॉर्डिंग सबसे पहले का सरल होता है, ठीक है, और यहाँ पर का का मतलब क्या होता है, गुणा, ठीक है। अब देखो इसका अगर हम मतलब लिखेंगे तब ये सरल नहीं होगा, मतलब, अ, जैसे अगर हम यहाँ दो की का की जगह गुणा लिख देंगे तब और वापस समीकरण को सेम उतार लेंगे तब ये सरल नहीं हुआ है, ठीक है। हमने इसका मतलब लिखा है, सबसे पहले इसको गुणा करना पड़ेगा, तो चार दूना आठ हो गया, बाकी सेम लिख दो, प्लस चार इंटू दो माइनस चार भाजक दो माइनस चार इंटू चार, ठीक है। अब क्या सरल होगा, भाग, ठीक है, और चार में दो का भाग कितनी बार जाता है, दो बार, बाकी सब सेम लिख दो, माइनस इधर चार इंटू चार और इधर दो इंटू आठ प्लस चार। अब होता है गुणा, तो ये हो जाएगा आठ दूना सोलह और ये हो जाएगा चार चौक सोलह, बाकी सब सेम लिख दो, माइनस दो इधर माइनस और इधर प्लस का चार हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये प्लस का सोलह और माइनस का सोलह तो कट गया, क्या बचा अपने पास, चार माइनस दो, और चार में से दो गया तो क्या बचेगा, दो। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, वे कौन सी धनात्मक संख्या है जिसका पाँच गुणा उसके व्युत्क्रम का पैंतालीस गुणा है, ठीक है। देखो धनात्मक संख्या मतलब वो संख्या प्लस के अंदर, उसको मान लेते हैं एक्स। अगर इसका हम पाँच गुणा करेंगे तो एक्स का पाँच गुणा क्या हो जाएगा, पाँच एक्स। उसके व्युत्क्रम का मतलब किसके, एक्स के व्युत्क्रम का, तो एक्स का व्युत्क्रम क्या होता है, एक बटा एक्स। व्युत्क्रम होता है संख्या को उल्टा करना, से कितना गुणा है, पैंतालीस गुणा है, ठीक है, ये इसका पैंतालीस गुणा है, ठीक है, और ये बराबर है आपस में। तो इसने कहा कि पाँच एक्स किसके बराबर है, एक्स एक बटा एक्स का पैंतालीस गुणा के बराबर है, ठीक है। तो पैंतालीस को एक्स से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा पैंतालीस बटा एक्स, इसको वज्र गुणा कर दो, ठीक है। तो पाँच एक्स को एक्स से गुणा किया तो हो जाएगा पाँच एक्स स्क्वायर बराबर पैंतालीस। ये पाँच गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग में, और पाँच का भाग पैंतालीस में जाता है नौ बार। एक्स स्क्वायर बराबर नौ है, स्क्वायर हटाएंगे या रूल लग जाएगा, तो एक्स का मान कितना आया तीन, यानी वो संख्या क्या होगी तीन। ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, उन दो संख्याओं का अनुपात क्या होगा जिनका योग पचास और गुणा चार सौ है। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये क्वेश्चन आर्मी के एग्जाम में एक बार पूछा गया है कि दो संख्या है जिनका योग तो पचास है, यानी x प्लस वाई बराबर है पचास और उनका गुणा यानी एक्स वाई बराबर है चार सौ, ठीक है। तो सबसे बेस्ट तरीका यहाँ सोच लो, दो ऐसे नंबर जिनको जोड़ने पर पचास और गुणा करने पर चार सौ आते हैं, तो वो नंबर क्या होंगे, चालीस और दस, ठीक है। चालीस और दस पचास होता है और चालीस को दस से गुणा करते हैं तो चार सौ आता है। तो इनका अनुपात क्या हो जाएगा, देखो जीरो से जीरो कट गया, ये चार अनुपात एक या फिर एक अनुपात चार, क्योंकि वो नंबर दस और चालीस भी हो सकता है जिनका योग पचास और गुणा चार सौ हो रहा है। ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ये भी आरबी का फेवरेट क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम के अंदर पूछते हैं इसको भी, कि पाँच मेजों और चार कुर्सियों का कुल मूल्य दो हज़ार रुपये है, जबकि तीन मेजों और सात कुर्सियों का कुल मूल्य दो हज़ार तीन सौ पचास रुपये, तो एक मेज और एक कुर्सी का कुल मूल्य क्या होगा, ठीक है। अब देखो हम मेज को एक्स मान लेते हैं और कुर्सियों को वाई मान लेते हैं, तो पाँच एक्स प्लस चार वाई बराबर है दो हज़ार, ठीक है, और तीन एक्स प्लस सात वाई बराबर है तेईस सौ पचास। तो बताओ एक्स और वाई दोनों का कुल मूल्य क्या होगा, यानी एक्स का मान निकालो और वाई का मान निकाल के दोनों को जोड़ दो, ठीक है। देखो सबसे पहले हम कैसे सरल करते हैं इसको, यहाँ पर नीचे तीन लिखा हुआ तो ऊपर तीन लिखो और ऊपर पाँच लिखा हुआ तो नीचे पाँच लिखो, ठीक है, और इससे पूरी समीकरण को गुणा कर दो। तो तीन को पाँच से गुणा किया तो ये हो जाएगा अपने पास पंद्रह एक्स प्लस तीन को चार से गुणा किया तो बारह वाई बराबर तीन को अगर दो हज़ार से गुणा करेंगे तो ये आएगा अपने पास छः हज़ार, ठीक है। इसी तरह पाँच दिया पंद्रह एक्स प्लस सात पंजो पैंतीस वाई बराबर, अगर हम तेईस सौ पचास को पाँच से गुणा करते हैं तो यह हो जाएगा पाँच जीरो जीरो पच्चीस पच्चीस हासिल का दो, पाँच दिया पंद्रह और दो सत्रह हासिल का एक, दस और एक ग्यारह, ग्यारह हज़ार सात सौ पचास, ठीक है। समीकरण दो को समीकरण एक में से घटा दो और ध्यान रखना घटाते समय इनके चिन्ह बदल जाते हैं, यानी ये प्लस का है वो माइनस का हो जाता है, माइनस का प्लस हो जाता है, ठीक है। तो ये देखो पंद्रह प्लस का था ये माइनस का हो गया, ये पैंतीस वाई प्लस का ये भी माइनस का हो जाएगा और ये ग्यारह हज़ार सात सौ पचास ये भी प्लस का ये भी माइनस का हो जाएगा, ठीक है। अब देखो पंद्रह एक्स और पंद्रह वाई तो कट गया क्योंकि प्लस पंद्रह एक्स में से पंद्रह एक्स गया तो कुछ नहीं बचा। बारह वाई में से पैंतीस वाई को माइनस करना है, ठीक है। तो पैंतीस में से बारह गया तो अपने पास क्या बचता है, माइनस का तेईस वाई, ठीक है, बराबर ग्यारह हज़ार सात सौ पचास में से अगर छः हज़ार को माइनस करेंगे तो अपने पास बचेगा पाँच हज़ार सात सौ पचास, किसका, माइनस का, ठीक है। अब देखो दोनों माइनस माइनस कैंसिल हो गए, तेईस गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग के अंदर। अब पाँच हज़ार सात सौ पचास में तेईस का भाग दे दो, तेईस से कम तेईस, तेईस दूना छियालीस, बच गया अपने पास यहाँ ग्यारह, तेईस पंजे एक सौ पंद्रह और जीरो का जीरो, ठीक है। वाई की वैल्यू कितनी आई, दो सौ पचास। देखो ये वाई का मान आया है, ठीक है। अब हमें निकालना है एक्स का मान। एक्स का मान कैसे निकालते हैं, दोनों में से कोई भी एक समीकरण उठा लेते हैं। जैसे हम पहले लेते हैं पाँच एक्स प्लस चार वाई बराबर है दो हज़ार, ठीक है। और जहाँ पर वाई है वहाँ पर ढाई सौ लिख दो, तो ये हो जाएगा अपने पास पाँच एक्स प्लस चार इंटू दो सौ पचास बराबर है दो हज़ार, ठीक है। दो सौ पचास को चार से गुणा किया तो ये हो जाएगा अपने पास एक हज़ार बराबर है दो हज़ार और इधर है प्लस का पाँच एक्स। ये प्लस का इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो पाँच एक्स बराबर हो जाएगा दो हज़ार माइनस एक हज़ार, ठीक है। पाँच एक्स बराबर दो हज़ार में से एक हज़ार गया तो क्या बचा एक हज़ार, और ये पाँच गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग में, पाँच दूना दस, दो जीरो का दो जीरो। एक्स का मान आया दो सौ और वाई का मान था अपने पास ढाई सौ। तो ये पूछ रहा है कि एक मेज और एक कुर्सी की कुल कीमत क्या होगी, तो अपने पास मेज कितने की आई, दो सौ पचास रुपये की, दो सौ रुपये की, और कुर्सी है दो सौ पचास की, यानी दोनों का जो संयुक्त मूल्य है वो क्या हो जाएगा चार सौ पचास रुपये। ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि यदि पांच लगातार सम संख्याओं का योग 340 है तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी। देखो सम संख्या किसको बोलते हैं, जो क्रम से चलती है। सबसे छोटी सम संख्या होती है दो, फिर चार, छः, आठ और दस, ठीक है। ये लगातार की सम संख्या है, लेकिन इनका योग क्या है 340 नहीं होगा। तो हम पहले नंबर को क्या मान लेते हैं, एक्स। अब देखो अगर हम दो को एक्स मान रहे हैं तो दो में कितना जोड़ेगी चार आ जाए दो, ठीक है। तो अगला नंबर हो जाएगा एक्स में भी दो जोड़ दो, फिर दो में कितना जोड़ेगी छः आ जाए, चार जुड़ रहा है तो ये हो जाएगा एक्स प्लस चार। इसी तरह आगे बढ़ेंगे एक्स प्लस छः और एक्स प्लस आठ, यानी वो चार संख्या वो है एक्स, एक्स प्लस दो, एक्स प्लस चार, एक्स प्लस छः और एक्स प्लस आठ, जिनका टोटल करते हैं हम, योग करते हैं तो योग कितना होना चाहिए तीन सौ चालीस। अब इस समीकरण को सरल कर लेते हैं। तो देखो यहाँ एक्स कितनी बार आ रहा है, टोटल पाँच बार, तो ये हो जाएगा अपने पास पाँच एक्स प्लस दो और चार छः और छः बारह, और बारह और आठ होता है बीस, बराबर है तीन सौ चालीस। ये बीस प्लस का इधर आएगा तो पाँच एक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ चालीस माइनस बीस बराबर तीन सौ बीस, और इधर हो जाएगा अपने पास पाँच एक्स। ये पाँच गुणा में भाग में चला जाएगा और तीन सौ बीस के अंदर अगर हम पाँच का भाग देते हैं तो पाँच छंग तीस और पाँच चौक बीस। एक्स का मान कितना आया है चौंसठ। तो सबसे छोटा जो नंबर है वो हमने एक्स को माना था और एक्स का मान कितना आ रहा है चौंसठ, यानी सबसे छोटा नंबर चौंसठ होगा। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि प्रत्येक बैग में 112 किलो गेहूं भरे जाते हैं तो पंद्रह सौ अड़सठ किलो गेहूं भरने के लिए कितने बैग लगेंगे। प्रत्येक बैग का मतलब एक बैग के अंदर, ठीक है। जब बैग अगर एक है तो उसके अंदर जो गेहूं है वो आता है 112 केजी। अब उसको भरना है टोटल पंद्रह सौ अड़सठ के जी गेहूँ, तो बताओ कितने बैग की जरूरत पड़ेगी एक्स। वजर गुणा कर दो इसको, तो एक्स बराबर हो जाएगा पंद्रह सौ अड़सठ बटा एक सौ बारह, जो कट रहा है उसको काट दो, ठीक है। देखो अगर हम सीधा भाग देते हैं तो एक सौ बारह का भाग पंद्रह सौ अड़सठ के अंदर चौदह बार जाता है, वरना छोटे छोटे नंबर से भी हम काट सकते हैं। बी ऑप्शन अपना राइट आंसर हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन आज का कि दो संख्याओं का योगफल आठ है और उनका गुणनफल पंद्रह है, तो उनकी व्युत्क्रमों का योग क्या होगा, ठीक है। देखो व्युत्क्रमों का योग क्या होता है, संख्याओं का योग बटा संख्याओं का गुणनफल, ये होता है व्युत्क्रमों का योग, ठीक है। तो यहाँ देखो योग भी दे रखा है अपने पास और गुणनफल भी दे रखा है, योग है आठ और गुणनफल है पंद्रह, तो इनकी व्युत्क्रमों का योग क्या हो जाएगा, आठ बटा पंद्रह। ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अगर कोई दो अलग अलग नंबर दे रखे होते हैं, जैसे मान लो एक संख्या आठ है और दूसरी पंद्रह है, तो बताओ इनके व्युत्क्रमों का योग क्या होगा। तो इनके व्युत्क्रमों का योग भी या तो हम इन दोनों को जोड़कर एक बार जोड़कर एक बार गुणा करके इनके व्युत्क्रमों का योग निकाल सकते हैं, ठीक है। देखो आठ और पंद्रह का योग कितना होता है, तेईस, और आठ और पंद्रह का गुणनफल होता है एक सौ बीस, तो इनके व्युत्क्रमों का योग क्या हो जाता है फिर तेईस बटा एक सौ बीस। अगर ये नंबर कटता है तो इसको काट भी सकते हैं, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, नए हो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी एक और नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।